देल कश, देल नशी, सुभे रोशने पिलतरी बर्खा के साथ रख, गैक शाओं का हुसी नया जमाना नहीं सुभोशा, नया अंदाज नहीं तरह क्योंके खुबसूरत हैं, जिन्दगे के राग अस्सलाम अलेकूम वियूर्स और वेरी गूड मॉर्निंग उमीद करते हूं आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खेरियत से होंगे हमेशा की तरह आपकी host Dr. Aruba आपके लिए लेकर आए हूं जिन्दगी के रंग और उमीद यही करती हूं के बिल्कुल ठीक होंगे, आप लोगों के काम बिल्कुल फिट चल रहे होंगे, विदाउट एनी टेंशन, विदाउट एनी स्ट्रेस और विदाउट एनी अब्स्ट एक मित है, एक हमारा psychological issues होते हैं कि काली बिली रास्ता काट गई है तो रास्ता बदलने, या अगर कोई बच्चा एक दम से बहुत ही जादा रोना शुरू कर दे तो हम कहते हैं नजर उतार लें, चीक है नजर लगती है, अच्छी बात है उतार लेना लेकिन साथ में यह भी या किसी के घर में कोई बच्चा नहीं हो रहा है, तो हम लोगों का ख्याल है कि चीज के ऊपर बंदिश होई है या इसको किसी ने नजर लगाई है या कोई इसके ऊपर जादू कर रहा है, चीजें हम लोग बहुत जादा सोचने लग जाते हैं अब उसके बाद हम लोगों के साथ क्या होता है कि हम उसका solution या उसकी वज़ा मालूम करने की जगा जब हम लोगों के दिमाग में एक चीज बैठ गई है कि इस पे कोई बंदिश है इस पे कोई जादू हुआ है तो हम लो होते हैं लोग उनसे तावीजें लेने जा रहे हैं या फिर उनके जिन भूत निकलवा रहे हैं और फिर किन-किन टॉर्चर्श किन-किन प्रॉब्लम्स के थूर हम लोग गुजरते हैं ठीक है जादू वरहक है नजर लगती है लेकिन क्या हम लोगों को जहर बार यही इतना अकीदा नहीं है कि हम उससे मंगे तो हमारे काम ठीक हो जाएंगे या पिर हमारे मांगने में यह जैको कमजोरी हैहां तो हमें कैसे पता चलेगा कान सही लोग किस के पास जाना चाहिए आया जो प्रॉब्लम्स हम सोच रहे हैं वो हैं भी या नहीं है अगर हैं तो उनकी निशानिया क्या होती है नाजरीन आज इसी टॉपिक पर बात करेंगा और बात करने के लिए हमारे साथ जो आज की गैस मौझूद है सबसे पहले बता हूँ शीज़ा ही लोग जानते होंगे शीज़ा टेरो कार्ड रीडर एस्ट्रॉलिजर है आज हमारे साथ मौझूद है मर्यम आफटाब साहिब असलाम लेकूम असलाम लेकूम वेलकूम तो जिंदगी के रहां थैंक यू सो माच और इसी के साथ जो हमारे नेक्स्ट गेस्ट हैं मुप्ती डॉक्टर खालिकुर रह्मान हमारे साथ मौदूद है उनसे भी हम लोग सारी निशानिया पूछेंगे कैसे कैसे इसको अबॉइड किया जाए यह है भी के नहीं है डाइग्नोसिज और रिलाज दोनों पूछेंगे उनसे सो वेलकूम करते हूं जी असलाम लेकूं सर्थ वालेकूम सलाम कैसे हैं आप अल्ला कर शुकर आपके जाए नाजीन इसी के साथ मैं आपको लिंक देती चलूँ के आप लोग हमारे अज क्षेफ नवीट साथ के चल के देखते हैं कि आज हमारे लिए किचन में क्या लेकर आए हैं असलाम लेकूं शेफ वालेकूं सलाग आज क्या है आज अज तुरा कॉम्पैक्स हो गया हमारे चिकन की जो इंग्रीडियंट्स है सारी चोटी से उसमें आज क्या बनेगा आज क्योंकि आज हम बिढ़ाने शिनवारी चिकन कड़ाई हैं शिनवारी चिकन कड़ाई मैंने एक दफ़ा इंग्लंड में खाई थी मतलब पाकिस्तान में तो चलें धाबस लिए लेकिन वहां जाके आपको जो देसी खानों की क्रेविंग होती है ना इतनी कोई आला थी मैं तो तब से शिनवारी नाम जहां मिले मैं उसकी फैन होगी इसमें सॉल्ड होगा टेमाटो ग्रीन चिली जिंजर बटर और कुरिंडर बस यह सिंपल सी इसकी रैस्पी है और मुझे कोई खास अलग से गरम पाउडर मसाला होता है और काली मिर्शे हो रितना कुछ जला होते हैं अब कुछ भी नज़ाने आदा है इसमें कुछ भी मिर् इसमें में ग्रीन चिली और सॉल्ड यूज करेंगे बाद इसके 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 बिल्कु यह थोड़े से मिसालों में बनती है और बहुत जादा मज़दार होती है कमाल और ड्रिंक में आज हमारे पास क्या हम आप्शन स्पेशल पाइनेपल जूस में ठीक है उसक इसके बाद आप हमारे चार कॉलर्स ऐसे लखी कॉलर्स होंगे जिनको फ्री वाउचेज मिलेंगे दो ऑप्शन के चिछन के और दो नएयर सेलोन के फ्री सर्विस के मिलेंगे और जो आज का सवाल है वो यह है कि ऐसा कौन सा मुल्क है वैसे तो बहुत से गॉर्पिन कंट् दरिए को इसे बाव अचिन उसरों के सा डिए सवाल के यूंसे मैं यह सवाल होगा इन शून आंने करते'RE के नाजते हлANS आए फैंक मेरे पास थो पैसले टूले टेरो का अढ़ादे नाजर हो जाता है कि आ नजर है यह हम ब्लेम कर रहे हैं लेकर आगर आपके पास यह तो आप देखें जी अगर आपने बिजनस शुरू किया है तो बिजनस के अंदर आपने राइट अप्रोच किया है आपने सारे सही स्टेप्स लिये और उसको टाइम दिया लेकर फिर भी नहीं चल गा तो देन बताओं नजर डेफिनेटली लगती है बेशक लगती है और हमारा जो और होता है उसकी फिल्ड इतनी होती है और हमारा इंस्टिट्यूट है मर्यम हीलिंग सेंटर वहां और प्रोटेक्शन से खाई भी जाती है और प्रोटेक्शन का मतलब है नजर से अपने आपको नजर की पहली चीज है आपका बचा हुआ आपने फेस्बुक पे लगा देते हैं अब आप देखें कि जिन को फर्स करें किसी ने देखा है और एक हस्रत लगी है कि उसकी उलाद नहीं है या क्या तो एक कंपारिजन चुरू हो जाता है दूसरा रश्क की नजर भी होती है और नजरी भी होती है रश्क की नजर भी होती है और आजकल हमारी लाइफ पहले जमानों में बहुत जादा प्राइविसी होती थी देव लोग सोशल मीडिया आजकल तो फेस्बुक से कोई खाना का खा रहा है और उठका रहा है तो यूर कॉंस्टेंटली अन इनर्जी वि दूसरी साइट पर आप हर चीज पर कहने लगें कि नजर लग जाती है जैसे एक मेना का बच्छा था उना होंवक करता था ना कुछ करता था उसकी माँ को नजर का वहमतार बार तो कहजा था मुझे नजर लग यह फटकरी वार हो तो उसने एक्स्ट्राइट करना शुरू क बैलें के जीज fury बाशेकि यह फ्रीक मzenieग व्कॽत करते माँ अंटू पर उना जड़कॉ पर डीनेट हमिए वांनेटित उंटल एक्स्ट्राइं टिल्ग करते है स्थ continues to get we gotta form जो पार पूर क्रुचल आप पलिए नहीन त decisions not in the नमक बहुत अच्छी नजर को तोड़ता है अच्छा, किस तहाँ? आप देखें, आपके चक्राज हैं, ये क्राउन चक्रा, थर्ड चक्रा, ये कोई भी डिप्लीट इनरजी हो जाता है ये क्या देखें, कि करी देखें, कि क्यी जफाइ ये क्यी डिप्लीट निकल गए होती है पहला से ये होता है कि अगर आपकी तदियात भी ठीक है, अब बॉट भी कर रहे हो, नूटिशन भी ठीक है, प्र क्या हो रहा है और इसमें बड़ा केर्फूल रहना चाहिए कि हम अपने फ्रेंड जो है ना खरपता तो नहीं चल सकता कौन सही है या नहीं बट हमें अपनी सोशल एनरजी इज दिए बहुत केर्फूल रहना चाहिए इस नजर को कैसे तोड़ा जाए इसका क्या सुलूशन अभी हम पूछते हैं यहां पर हमारे साथ कॉलर मौजूद है जी असलाम लेकूं वालेकूं असलाम कौन बात करी हैं मैं श्याल को से बखतावर बात जी बखतावर कैसी हैं आपको शो कैसा लग रहा है बहुत अच्छा बात करना चाहेंगी जी दोनों से बात करना चाहेंगी मैं गष्क त्यूसे बात करना चाहे हुआए जी प्लीज बıtाये मैंनी दोनों पर यह पूछते हैं कि एक साल मेरे शादी को हो गया है, तीन महां मेरे हैं, सुसाल मेरे हुए है, साथ आटमा हो गया मुजबने के जार ना, तो अब ना, वो इतना मतलह हराब हो गया है, कि मुझ्य कोई हो हम जन्जली आरा रहने का ना, मैंने इन दोनों से यही पूछना है कि इस यह शादी का अंजाव क्या होगा अलाइजी हो जाएगी यह सुलाव हो जाएगी अच्छा आप गुछ ते रिगार्ड़ गुषन पूछना चाहेंगे इसना वो कहते है कि शादी को साल हो गया तीन महीने से पिन लॉज में रही है उसके पहर ने पर नहीं है तो शी वांस तो शी वांस कि खाल गया क्या गुषन होगा कोई से रिगार्ड़ क्वेस्टन होता ह 23 मही 23 मही 93 1990 1993 93 93 93 अच्छा क्वेस्टिन क्या था? कि साल हो गया शादी को सिफ तीन महीने अपने सुस्राल में रही है उसके बाद से अपनी मदर के घर में रही है तो अपनी शादी का फ्यूचर मैरेड लाइफ पूछना चाथ पहले तो यह मैं बता दूंजी कि टैरो वन ऑन वन जादा अफेक्टिव होता है तो इसको मैं कहूंगे के कंडेंस रीडिंग है तो इसके अंदर डेफिनेटली कोई किसी ने बीच में आके कुछ डिस्टंस पैदा किया है इनको चाहिए कि अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा राप्ता करें और यह हख को अला का नाम है कि मेरे हख में जो चीज़वों जल्दी बेटर हो चीक चीक है अफिछ नगा नमे में बहुत ताकत है यह वेद करें यह हख में जो भी बेटरी आप तरी यह बेर आपने आपर्टनर के साथ राप्ता कीजीर तो हम लोग बात जा मैंने इन से स Wattsा किय सब्सक्राइब कर दो किसे पता चलेगा कि आया वाके नजरे बाद है बिस्म लाहिर रह्मान रहीम असल बात यह है ना दो डिफरेंट इशू है इनको अलग अलग रखी कि तो मसला असान हो जाता एक है नजर हक है दूसरी बात है जादू बरहक है बिलकुल यह कीनी चीज़ ह हुआ है क्या मुझ पर जादू हुआ है या नहीं क्या मुझे नजर लगी या नहीं यह डाउटफुल है बिलकुल इन दोनों इशूस को अलाइद अलाइद रखें रूटीन में जब हमारी डिबेट होती है ना तो हम इसको मिक्स अप कर देते हैं जादू तो कुरान से था होना नहोना अंदlyay पे जादू हुआ है, अबिया पे जादू हुआ है, ठीक है ना जी, मुसा अलहिस सलम पे जादू हुआ है तो कुरान बताता है فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِن سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى جب جادوگروں نے اپنی رسییں چھوڑی اور وہ سام بن گئے موسیٰ علیہ السلام پر بھی اس کا اثر یہ ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام سمجھنے لگے کہ واقعی یہ سام پہ فَأَوْ جَسَ فِي نَفْسِهِ خِیفَةً مُوسیٰ موسیٰ علیہ السلام دھر گئے قُلْنَا لَا تَخَفْ اللہ کہتے ہیں ہم نے کہا خبردار موسیٰ درنا نہیں ہے اِنَّا قَانْتَ الْعَالَى غَالِب غَلْبَ تمہارا ہوگا اور یہ اپنی ایساہ پھینگ دو کہنے کی بات یہ ہے جادو کا اثر انبیاء پر بھی ہوتا ہے لیکن ان کی وحی پہ نہیں ہوتا بس ایک محدود دائرہ ہوتا ہے اللہ ان کی نبوت کے کام کو جادو کی اثرات سے بچا کے رکھتے ہیں تو میں جو بات کر رہا تھا ریپیٹ کر کے بات کر کے میں آگے چلوں گا جادو یقینی چیز ہے لیکن مجھ پہ جادو ہوا ہے کہ نہیں یہ غیر یقینی چیز ہے اب ڈیاغنوز کیسے ہوگا اس کی تشخیص آپ کیسے کریں گے وہ بھی ایک غیر یقینی چیز ہے بالکل اسی طرح ایک طبیب ایک حکیم ایک ڈاکٹر آپ کی نبز پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے آپ کا بی پی چیک کرتا ہے آپ کی تمام چیزیں چھٹ کرتا ہے آپ اس کے پاس جاتے ہیں وہ ڈیاغنوز کرتا ہے تو غلطی ہو سکتی مسٹیک ہو سکتی کوئی ڈیفرنٹ اوپینینز آ جاتی ہیں بے شک بالکل اسی طرح جو جادو کے توڑ کے کام سے وابستہ لوگ ہیں بشرت ہے کہ وہ غلط کام نہ کرتے ہوں بالکل تو وہ تشخیص کر کے بتا دیں جی ہمیں لگتا ہے جادو ہے تو میں بھی ٹھیک ہو میں بھی غلط ہو اب وہ جادو بھی ہو سکتا ہے وہ آپ کی کوئی فیزیکل پرابلم بھی ہو سکتی ہے بالکل ہمارے معاشرے کے اندر افرات و تفریت ہے ایک طبقہ وہ ہے جو جادو کو سرے سے ماننے کے لیے تیاری نہیں ہے ٹھیک ہے نا جی وہ کہتا ہے جی کوئی سینٹیفیک اس کی توجہی نہیں ہے کوئی سینٹیفیک آپ اس کی ریزن نہیں دے سکتے بھائی بڑی چیزیں ہیں جن کے آپ سینٹیفیک ریزن نہیں دے سکتے بتائیں فرشتیں برحق ہیں جنات یقینی ہیں قرآن سے ثبوت ہے جبرائیل امین حضور پر وحی لے کے آتے تھے ایک لمحے میں آسمانوں میں چلی جاتے تھے آسمانوں سے آجاتے تھے میراج برحق ہے ذرا آپ سینٹیفیک توجہی کر کے تو دیکھیں اب یہ مطلب تو نہیں جو آپ کے دائرہ علم میں نہ آیا تو آپ اس علم کے انکار کر دیں سینکڑوں سال پہلے بلکہ ایک سال پہلے بلکہ ایک دن پہلے سائنس کے دائرہ علم میں جو چیزیں نہیں آئی تھی سائنس ان کا انکار کر رہی تھی جیسے جیسے آتی گئی وہ اقرار کرتی چلی جا رہی ہے تو سائنس کو دین سے اس حوالے سے الگ رکھیں وحی نے جن چیزوں کی آپ کو خبر دے دی ہے وہ dependent upon سائنس نہیں ہے وہ آپ کو تسلیم کرنا ہوں گی لیکن جادو کس پر ہے یہ تشخیص کرنا ہوگی وہ تشخیص غلط بھی ہو سکتی ہے وہ تشخیص درست بھی ہو سکتی ہے لیکن آگے بعد یاد رکھیں میں ایک عامل کے پاس چلے جاتا ہوں سپورز میں آپ کے پاس آ گیا اور آپ نے مجھے کہا جی آپ کی ساس نے آپ پہ جادو کی ہے آپ کی بیوی نے آپ پہ جادو کی ہے آپ کے بھائی نے آپ پہ جادو کی ہے بالکل غلط ہے ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے علم غیب صرف اللہ تعالیٰ کو ہے جس طرح بیماری آتی ہے تو صرف بیماری کو آپ ڈیاغنوز کر سکتے ہیں یہ بیماری ڈیریکٹلی آئی یا کسی سے لگ کے آئی اللہ کے حکم سے یا بتا نہیں سکتے بالکل اسی طرح یہ جادو کہاں سے ٹریول ہو کے آیا ہے جنات نے کیا ہے انسان نے کیا ہے یا آپ کے گھر میں سے کسی نے کیا ہے یا کسی دشمن نے کیا ہے پتہ نہیں چل سکتا عامل اگر صحیح عامل ہے اسے صرف اور صرف اور صرف علاج کرنا چاہیے اسے خاندانوں کو توڑنا نہیں چاہیے ہمارے ہاں جب جادو کا کونسپٹ آتا ہے تو سب سے پہلے توہید میں خلال آتا ہے ہم جادو کا ایسا کونسپٹ لے کے بیٹھتے ہیں بچ جس نے جادو کیا اس کی تو سلطنت قائم ہو گئی ایسا ہوتا تو دنیا میں کوئی بھی زندہ نہ رہتا سارے ایک دوسرے کو جادووں سے مار دیتے ہیں بالکل جی لیکن وہی میں آپ سے ابھی پوچھتے بھی ہوں کہ ہمیں علاج تو کرنا چاہیے لیکن یہ اس کی کیا نشانیاں ہیں کہ ہمیں یہ پتا چلے کہ واقعی یہ ہمارے ایک دماغ کا خلال ہے کیونکہ ہم لوگ تو اکثر شک کر رہے ہوتے ہیں اور یولی شک میں آتے شک کے اس دائرے میں کون آتا ہے ساس نند جی ٹھانی یا اگر کسی کے ہاں رشتہ نہیں ہو سکا کسی اور کی جب ہو جس سے آپ کے معاملاتیں وہ آجتے ہیں آپ کا کاروبار کسی کے ساتھ وہا دے گا بالکل تو اس طرح کے لوگ آتے ہیں تو ہم لوگ پہلے پہلے پہچان کیسے کریں اسی کے بارے میں بات کرتے ہیں لیکن اس سے پہلے ہمارے پاس کے ہاں پہ Lahore سے کاروبار موجود ہیں مسیز Naeem بات کر رہی ہے اسلام علیکم اسلام علیکم والیکم اسلام کیسے ہی ہے مسیز Naeem اور آپ کو شو کیسا لگ رہا ہے جی بہت زبردست میں دیکھ رہی ہوں ایک چلی میں آپ کا سنکے ہی پوراً پوراً ملایا ہے thank you so much آپ ہمارے گیس سے کوئی بات کرنا چاہیں گی جی میں ان سے بات کرنا چاہوں ان سے پہلے گھر کچھیں چی کا آئی جائے جی کریں خریریہ کو اس سے بات کروں میں بات o Hackіл کے پر church جی کھئー اس سے پہلے آپ ہیتاریوں کے چین یہ سکاہ کیا República खिक है लिक है। दुबारा सवाल करदीजी प्लीज अगर पीछा माता हैं यहां मोजे बता देए। मैंने नजरे बग के लिए रुकिया शरिया आजकल जी जी रुकिया शरिया का बहुत जादा हरे है के वो पढ़नी है ज़रे बग के लिए ठीक है यह आपके बात ऑखिए आपके बात लूख एज़ जा रहा रहा है तो यह दुखे अगर जाय को आपके यह पुछना था कि जैसे अगर में पूरा डाउन्लोड किया तो यह तो यह करती हूं जासे पिछें हर नाम प्रड करें तो संती हूं इस पर ना जरूरी है या इस तरह भी हम अपने पुरे धर में उसको कर सब्सक्राइब ठीक है जी ठीक है मिस्स नाइम थांक यू तो मच पर कॉलिंग आपकी बात का जवाब देंगे जादू की क्या निशानिया होती है जादू की क्या निशानिया होती है उसका इलाज क्या होता है हम लोगों को यह नहीं ढूना चाहिए कि किसी पर शक कर रहे हैं तो जी उससे तालुक तोड़ते जाएं या उससे नाता तोड़ते जाएं हमें उसका solution निकालना चाहिए अपने क्या के तरीके होते हैं और अपने इर्दगे कैसे वो एक safety का हिसार बांद के रखना चाहिए इससे पहले हमारे पास scholar मौझूद है तो पहले मिस्स नईम की बात का जवाब जी मेरे ख्याल में अगर आप कुछ recite करें या कुछ सुनें उसकी equal वो होती है जैसे हैपिटाइटर सी के लिए कारी बास है निसरी की जो तलावत हैं उसमें अंकरा यूनिवरसिटी में रिसाच हुई हुई है कि उसकी किरत में शफा है तो अगर वो डाउनलोड करके सुन भी लेती हैं तो इन माई एक्सपीजिएंस ये equally good है तो आप की भी यही रहे है असल बात यह है बंदे को थोड़ी सी खुद मशक्कत उठानी चाहिए अगर मुझे इतनी फिकर है मुझे नजर लग गई है तो वो में आमल खुद क्यों नहीं करता है खुद क्यों नहीं कर सकता ठीक है ना असान तरीन तरीका यह है कि अगर आपको नजर लग गई और आप समझते हैं और कई दफार डिफिनिटली तो नहीं आपको 70% 60% शो रहे ता है यार ये महमान मेरे घर आये थे इसने मेरी तारीफ की ती या मेरे बच्चों की तारीफ की ती तो मुझे नजर लग पता रहा है कि इसकी नजर लगी उससे जाकर रिक्ट कर दें। झी शायद आपकी नजर लगी हो तो आप अपने वुझू का पानी दे दीजिजिए या वुसल का पानी दें अच्छा हाँ वो पाक होना चाइए ना वुसल का पानी या वुझू का पानी वो जिस पह Parece उन अखें इतनी अवेरेनेस होनी कजिए कि यह हमारे नभी का फर्मान है अच्छे आगर मुझे इतनी अवेर्नेस है क्यों दे कि अ Bluetooth मेरे इच्छी्फ То नहीं तो नहीं है तो मैंए हमए फिद पतर तो नहीं मारे हमारे हां नजर का तर्जम्ह किया थैपा है नज鹿 यह थिर अध बाप की बुरी नजर तो नहीं होती हमारे हाँ अरबी का तर्जमा किया था है अधीस में अलाइनु हक नजर हक है हम उसके अर्दू में ट्रांसलेट कैसे करते हैं नजर बद जब हमने उसको नजर बद कह दिया तो एक मिसकंसेप्शन डिवलप हो गई अब इसके रिजल्ट क क्या होता है अगर आप मेरे पास आती है जी मुझे लगता है मुझे आपकी नजर लगी मुझे आप अपने वुदू का पानी देते में माइंड कर जाता हूं बद कर जाता हूं बद कि लोग तो माइंड कर जाते हैं कि आप हम बेशक कर रहे हैं यह जो बात करे ना रश की तो वो आप अपने बेहन बारी होंगे तो लगी जटी है वो तो कह सकते हैं वैसे स्रेंजर से तो आपके नहीं कहेंगे वह तो आप प्यादू कर रहे हैं प्यादू कर रहे हैं वह तो आपके नहीं प्यादू कर रहे हैं जो नजर को खतम करने के लिए बहुत मुश्र हैं वह उनतीसुए सिपारे की दूसरी सूरते सूरे कलम सूरे कलम की आखरी आयत तादात की कोई कैद नहीं कोशिश करें ताक अदद हो जाए वैलन गुड साथ दफ़ा जादा दफ़ा जो भी है वो पढ़के अपनी ओपर फूंक दें दूसरों के पर फूंक दें आखरी तीन कुल पढ़ लें ये काम कर लें लेकिन अपना बोज एक आमिल पर डाल लेना और उसे एक प्रोफेशनल आमिल के थुरू काम चलाना इससे बाराल अवाइड करना चाहिए ये भी लोगों ने इसलिए अपने बिसनस बना लिया है कि जी लोग आएं तो हम डाइगनोस करके बताएंगे वो एक दूसरे की जो बीसी जी ऑफिल डाल की ये है फुलाने की जी जी फुलाने की ये भी फिर आव यहां किसली बैठें पाकिस्तन को एक तामाम ख़ाने देुन हमें अप्लाइडाशा के अर्चे ट्थी ने अव्हम क्राने का देगे पीचे से कौन बात करिया थी तेख मार्ये आभल05 नेगेम आप कैसी है और आपको शो कैसा अलग रहा है आपको प्रोग्रम बहुत यह अच्छा अग्राब देना चाहूंगे जी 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 जरूर दीजिए जर्मनी है जर्मनी है ठीक है जी तांक यू सो मुच पो कॉलिंग विम्शा सो हम लोग वापस बात कर रहे थे इन बातों के उपर हम आगे लेकिन जैसे हम कहते हैं कि जगर कोई सेहती खराब रहने लग गई है हम लोग डॉक्टर के पास जा रहे हैं लेकिन किसी टेस्ट में क कोई शॉट कमेंड झाय और वह तो आपके लाइफ केसाफ तो आप करेंगे के वह आप से लेता है जब आप से लेता है तो वह भी एक फॉर्म स्टिशन की ओशनिक है तो आपम शे के लाइध भी उकम स्टेृ मतल इसक्ति एव ने जर्स्टा में पोर्हें।onट रूट लेक शीशा का टूटना अच्छा है या अधर टूटी मुझे आद है हमारी फैमिली में एक हमारी जिस्तिदार होती थी जिनको हम कहते थे कि यह तो नजर तोड़ है ना तो वह एक दुफा फैमिली के फंक्शन में ग्रेट कैश कर गई आप अपमेजन करें कि वह तीन क्रिस्टल क की देवारे ठाठा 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 गिरी और वह शुकर नजर तो तूट गई लेकिन आप जो भी स्टोंज यह नजर अपने पर लेते हैं आप देखें यूनिवरसली लेखें आप तरकिश एवल आये देखें तो उसमें भी वह शीशे की होती है तो इस तरह की चीजे भी ल पिर किसी स्क्रिबल करके किचीने को पेपर नुकर में फेंग देय नहीं लगाते हैं किसी कपढ़ों पाइटे नहीं कौके-नटी पढ़े और क्या हूं कोनटी स्क्रेबल और उसको कपढ़ नहीं लगाते यह पसीने वाली जो भी चीज़ें हैं बाल हैं ये सारी चीज़ें टू हैं देखें I think true है ये true है true है लेकिन इनको बहुत ज़्यादा सर पर नहीं चड़ाना चाहिए कि अगर वैसे भी चीज मिल दी तो वह ले लो बट analysis जैसे इनोंने काई we have to have our analysis and कई दफ़ा इनसान के gut feeling बता जिती है यह है और यह वाली चीज में कोई बात है तो यह वहम भी है तो यह वहम तो extreme form और वहम is very negative कि आपको जो चीज मिले तो आप वहम बनाने तो अगर मेरी बेटी का रिष्टा नहीं हो रहा या फिर मुझा कि अगर आते हैं लोग और उसके बाद कोई नहीं को मसला हो जाता है यह इसके ओपर किसने बंदिश कर दिया यह मुझे कोई वहम है कि यह जब जब यह बंदा मेरे पास आया तब मेरे साथ कोई problem हो गया यह जब इसने सब्सक्राइब जैसे आप कई दफा लोग मेरे पास टातब्स मेरे पास देखा होगो हैना कि समदें ऊतनी है कि असरी मेरे पास क्यू इस फुंद आउपास चाहाँना मेरे पास को यह जब जैधने हो होग हूँग है तो इसन बनीह भी करते है कि डिदी जोस पास कर गंज हूँ आन जा है बhmen कि कौन ना है इसननी होग दुऐ ज to how to propose an antidote to someone वैसे यूजली मेरे पास क्योंके मैंने चाइड साइकोलोजी की हुए तो लोग बच्छों का पूछने आते हैं लेट से एक बच्चे को नहीं नजर लगी हुए लेट से एक बच्चे को जादू नहीं है तो पर्फेकली और इसक्रीन फिर भी मैं उनका और अरा ख्लेंजिंग से लिए देती हूँ अच्छा ऐसे कि यह कि यह से और ख्लेंजिंग इस एवन इव और चाइल इस तो टली ओके but you should be equipped to know that in future if you feel that you can have a dog how exactly do you do that like if you can explain it we use Surak Kausar seven times and your whole body of the chakras the aura field because the aura is the colors change if you take a day in San Francisco we are also trying to get a camera so you can read the aura and then you tell them and I think the parents or the other ones should be the aura protection like if you take the polio before the drops prevention is better than cure and also if you look at some things like love यह लग रही है खुब सूरत अग्राइब तो माशा अल्ला के देते हैं यह हम लोग छोटे-चोटे कलमात ऐसे कौन से हो सकते हैं इसी कौन सी बाते हैं जिसे हम प्रिवेंट कर सके पहले ही पहले ही पहले हम प्रिवेंशन बदादे जो हदीस में आता न कि जब आप किसी हिंदू कल्चर से मुतासिर एक मौशरा है हम जिस मौशरे में रहते हैं हमारे मौशरे में इस नजर को लेके इस जादू को लेके शायद नजर और जादू इतना जादा नहीं जितनी तवहम परसी जादा हो चुकी है जितनी बहतां तराशी जादा हो चुकी है जितनी कर रहा हूं मैं किसी की चुगली कर रहा हूं मैं किसी पर बुरा गुमान रख रहा हूं इन तमाम चीजों की पीशे ये चीज भी होती कि यार इसने मुझ पर जादू किया है इसकी मुझ पर नजर लगी ये खांदान की ये औरत बुरी इसकी बहुत जल्दी नजर लग जाती होता है कई लोग होते हैं उन लोगों को अपनी जगए इसी तरह जो सामने है अगर उसकी कोई तारीफ करें तो तारीफ करने वालों को कह देना चाहिए माशालला कह दें और वैसे में बगहर शरम के कह देता हूं सीरी सी बात है अगर कोई मेरी सामने मेरी तारीफ कर दे तो मैं उसे कह देता हूं माशालला कह दिया करें क्योंकि नजर अपने अख्तियार में नहीं होती लेकिन अपनी हमें लिमिट्स क्रॉस नहीं करनी चाहिए मैंने पहले आपको बताया एक पॉइंट रहता था फिर मैं से रिपीट कर देता हूं हमारे मौशरे में नजर बद जादू के हवाले से दो एक्स्ट्रीम लेवल है एक तो वो लोगे जो सिरे से मानता ही नहीं है वो कहते हैं कोई साइंटिफिक रीजन नहीं हालान कि उनकी बात घलत है दूसरा एक्स्ट्रीम लेवल ये है वो हर हो जाएं मेरी बेटियों के भी रिष्ट्य हो जाएं बैटों के भी हो जाएं मेरा कारोबार चमक के उपर आजाए बले बदले में में सुर्फ एक कि लोगा डबाई के उने उठा के ले आँ तो ये साड़ी बाते घलते ऐसा नहीं होना चाहिए शेडियत ने जहां तक आपको शोक ऐसा लग रहा है शोक्रे आपको अपको अपकी साथ जो जो आपकी जो नेमान हैं उनको में सलाम कर लेता हूं जी वालेकुम साथ सबस्थे पहले सिर्फ एए है कि दो चीज़े है एक है जादू और नजर का लगना और दूसरा है इसके असरात का हो जाना अब सवाल यह है कि कुछ हम सब से पहले अगर इंकार कर लेंगे जादू और नजर का ए भी गलत है और फिर इसना इसकी उपर हम अपना हावी कर लेंगे कि पूरी जिसमाली बीमारी को हम एक साइट पर लख लेंगे पर तमाम जिंदगी जो है अब मेरे कहने का सिर्फ और सिर्फ मकसद यह है कि दोनों की जब हमें हिल्म होगा तो यह ज्यादा मुनासिब रहेगा उसके लिए सबसे ज्यादा मैं यही मुनासिब समझता हूँ कि इसका इंकार भी हमें नहीं करना चाहिए और दूसरी बात इतना हम इतना उन लोगों को एक्सपोस कर लेते हैं कि वहाँ जो अमलियात को कारोबार बनाया हुआ है बिल्कुल चाहिए गलत है काम होना नहीं चाहिए लेकिन दूसरी तरफ हम भी इतना तवज़ू तो देना चाहिए कि जिल जो लोग इसके एक्सपर्ट है उनकी कम से कम एप्रिशेट होनी चाहिए ठीक है जी थैंक्यू सो मच यासिर फो कॉलिंग अभी हमने औरा क्लींजिंग की तो बात की है और इस तरह से बात किये लिकिन अभी हम प्रॉपर इसका जवाब के इन सब के असरात से को जायल कैसे किया जाए अपने आपको एक हिसार में कैसे बांदा जाए इसके बारे में ही हम बात करेंगे इसका सोलूशनई पता करें अम लोग बात करें बलकि मैं गर्यारेक सवाल ही करते हूं कि क्या बंदिश इतनी स्ट्रॉआ्इंग है कि हमारी जिंदगी के मामलात को रोक दे हमारी नॉमल चलती हुई लाइफ को खदम कर दे किसी की जिन्दगी खख़ए क तो बहुत जल्दी फेलेगी, अगर आप किसी की अच्छाई पलाओ तो उसमें देर लगी, तो नेगेटिव की शॉर्ट टर्म डिरेशन बहुत जादा होती है, यह तो अगर अगर आपने इन चीजों का तोड भी करना है, तो अल्ला के कलाम से ही करना है, बेशक, तो वो अग हैं, बात यह है, अगर हर बंदिश में यह ताकत होती ना, तो ना आप जिन्दा रहती, ना मैं इस वकद यहां जिन्दा होता, पिलकुल, पुरान करीम का इर्शाद है, वमा हुम बिजारीन अभी मिन अहदिन इल्ला बिद्निल्ह, यह जो जादू लोग करते हैं, यह का इजन होगा तो वो असर करेंगी, अल्ला का इजन नहीं होगा तो वो असर, यह नहीं होगा कि हर आपने तावीज फैंक दिया, ठा करके आपको लगा और आप वहीं डेर हो गई, ऐसा नहीं होता, जहां अल्ला का इजन हो, वहां असरात होते हैं, जहां अल्ला का इजन हो Allah okay कर देते हैं हो जाता है Allah ने मुझे इम्तिहान में डालना है Allah okay करते हैं हो जाता है लेकिन Allah ताला ने बिफोर टाइम आपको कुछ बताया तो है ना जी के आप पांच वकत की नमास की पाबंदी करें तीक है फिर आप क्यूंश कैद करती है कि मुझे नजर लगती है और मुझे जादू हो जाता है दरसल हम यह चीजे तो शियातीन को बहने बहने से अपने घरों में खुद बुलाते हैं और आगे से हम गिला करते हैं बेको जी अब हम यह सारा कुछ कर रहे हैं हमारे मैं एक यहां पर कह दूँ कि देखें बिल्कुल सुरह बकर की भी हो लेकिन हकुक अलबाद आप चैरिटी करें जैसे मेरे पर बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम आ गई तो मैं फांटन हाउस मेरी बहन जाती तो मैं उसके साह जाती हूं तो मैंने बाहर से उसको फोन उनको फोन हो गया तो मैं वापस आई काल वहां गई अलांके वो अपने होश पे नहीं होते। आपका काम हो गया हम लोग यह है करको कई' को आप किया हुए हैं वो कुरान की आये पर थी तो सूरा कलम पर थी पर थी तो सूरा कसर पढ़ती है और दॉस्जा करती है तो ऑबादत और Confu treatments अगर आप साथ करेंगे तो आ आपके हिऊसाथ करेंगेगा लिया फारती कि इसलिए अब मैं भूचूँ के कि somewhat करती हूं के मत करा लेकूंत और अब把 करने सब्सक्राइब करें। अच्छा लग रहा है लेकिन बस ये के ताइम थोड़ा बढ़ादे आप अपने शो का और बहुत अच्छा टॉपिक आज आप लाएंगे मुझे एक तो आपके प्वेस्टन का आंसर देना था एक तो जर्मनी है फ्रांस और नॉर्वे डेनमार्क फ्रीडन एंड पिन लेंड ये कंट्री ऐसे हैं जो फ्री एजोकेशन देते हैं उनिवर्स्टी लेवल पे और सेकिंड मैंने ये क्वेस्टन पूछना था कि मेरे हज कि हर साल जो है फो पर्मोशन एक्सपेक्टे होती है लिकिन कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि कुछ नजरों में आ जाते हैं या और जिस तरह उन्हें उमीद होती है पर्मोशन और इंक्रिमेंट की बो चीज नी होती है और सेकिंड ये कि बच्चों की पढ़ाई के हवाले इसे कोई हजीफा बताती है कि उनका दिल कोई हाई में लगे और रिजल्ट अच्छे आए चलें ठीक है थांक्यू सो मच फॉर कॉलिंग हम लोग अभी सुलूशन की तरफ ही आ रहे थे कि वह फिर ऐसी कौन सी रेमिडीज है पहले तो हम प्रिवेंशन की बात कर रहे थे अ आप 99 नेम्स अवल्ला लें आप इनके बच्चों का अगर आप लंबी चीजों में नहीं पढ़ना चाहते तो या अलीमो दस तफ़ा पढ़ लें या बच्चों के लिए ठीक है आप 99 बलके मैंने एक पेंटिंग भी थी जिसमें 99 नेम्स पेंट किये थे इसके अंदर मैंने कालर थेरिपी भी यूज की थी और इनका मेरे ऑफिस के अंदर बड़ा अच्छा इस्तेमाल है तो आप अगर फर्स करें कई होते हैं कि जी सुर्वक्त कर बहुत लंबी है लेकिन आपने अपनी छोटी इफादी जैसे इनका है या अलीमो ठीक है दस दफ़ा पढ़ें इसक इसी चीजे हैं कि आप चलते फुरते अगर आप इनको रट लो आपको इन्जाइटी है या कदूसर पढ़ लो तो इसी तरह साउंद क्लाउड पर मेरी एक सीडी है मेडिटेशन अंदे नेम्स अपला ठीक है वो इसी लिए बनाई है कि यूनों इस देज लाइफ इस सो बिजी सो आप अल्ला का नाम लेकर अगर उसके अट्रिबूट से फाइदा उठा सको तो इसमें बहुत फीले बिल्कुल हर वक्त जो जब जब जबान पर जिकर रहता ह तो उसके कितने हर बात हर मसले का सुलूशन है तो अगर जिस तरह हम या जादू या नजर की बात कर रहे हो तो उसके लिए एस रेमिडी हम लोगों को अगर फील होता है तो क्या है सब्सक्राइब जी इसका एक नाम सूरत तो शिफा है यह शिफा देती है आपकी आपके करती है क्योंके पूरे कुरान करीम की समरी है फिर आपके नफसियाती और जिसमाने जो प्रावलम से उनको भी ठीक करती है तो सुरह फातिहा पढ़के जो खाए जो पीए उस पर खुद दम करके वो खा पी लिया करें और कोशिश किया करें कि इलाज खुद से शुरू कर द जाती है तो बिल्द कुल की इसी तरह इनका भी होता है लेकिन इसको हववा ना बनाए अल्ला की मर्दी पर ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है लेकिन अल्ला तला ने आपको तरीके कार बता दिया हुआ है लेकिन कम किसमती हमारे गरों के अंदर ये हैं हमारे गरों के अ रहमत के फरिश्टे उस गर में नहीं आते हैं जहां कुटे हो या जानदारों की तस्वीरे हो अब बताएं आप ने रहमत के फरिश्टों को तो पहले ही रोक दिया और हिंदुआने मौाशरे को अपनाते हुए हमारे गरों के अंदर बकादब पूरे बहुते हैं गोतम इसे इलाज पूशती हैं इसे इलाज नहीं होते हैं सबसे पहले अपने गरों के अंदर फरिश्टों को दाखिल होने दें खुदा के लिए और आपने जो रकावटे खड़ी कर दी हैं फरिश्टों के दाखिल होने से उनको दूर कर दें फरिश्टों को आने दें फिर उसक तरीम पढ़ें, तिलावत करें, खुद नहीं कर सकते, कम से कम रिकार्डिंग लगा लें, आज की दुन्या में तो ये बहुत असान काम है, उसके साथ साथ फिर अपने वजाइफ जो मामूल के मताबिक अल्ला के नभी ने बताए हैं, इस्तिगफार है, तस्विहात ए अल्ला उतना जल्दी आप पर कारगर होता है, प्लस ये कहम बावजूर रहके भी कोई गलत काम करने से पहरे, इन चीजों की तो कोई भी पबंदी ना करें, और आप ले लें के मैं एक कुष्टा ले लूँ और पुरिया ले लूँ और क्या कहते हैं, लेलू और काम हाल हो आप कैसी है घजाला बात करें हैं, जी बिलकुल, आप का शूखर है, तुर वी अच्छा ए मैं रेगिलर कॉलर हू और आज मुझे बहुत जरूर जी जहां जी, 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 क्या आ दो हैं, मेरा सवाल भी और मुक्ति साफरे, मदब के बच्चों का नजर के लिए क्या बानना चाहिए कोई मतब नोई आयात या कुछ बता दें नजर लग जाती है जल्दी ठीक है ठीक है ठीक है नजर चलें ठीक है थैंक यू सो मच मिस घजाला फॉ कॉलिंग जैसे नहीं ने कहा कि बच्चों के लिए जैनरी वैसे नहीं हम रिपीट बता चुके हैं कई दफा सूरे कलम की आखरी आयात पढ़ लें या लिपके आप गले में भी लटका सकते हैं इसम यह लगए पू करते हैं अन्यकित अन्य मतलब उस फू के अंदर कुछ थू के जर्रात होते हैं अच्छा हाँ यह होता है यानि इसके बहुत ऐफेक्तिव है यहजिस से फाबित है जब आप किसी को कर रहे होते न ऐसे कर लिया कर आप अच्छा हाँ यह बगादे यह जर्रा आप लोग भी स्क्रीन पर देख रहे होंगे और हमारा जूस भी रेडी हो चुका है और इसी के साथ मैं बता दू क्योंकि हमारे कॉलर्स वेट कर रहे होते हैं कि वह कौन लगी विनर्स हैं आज के हमारे फ्री वाउच्छ जाएंगे और नाजीन इसी के साथ मैं अपने आज क शो का एक तताम करती हूं मुझे कीन है कि आपको फाइदा हुआ होगा इन बातों से यानि सबसे पहले जो है एक तो ही के अपने जहन से वह जो एक टेंशन वह साइकलोजिकल आपका प्रेशर है उसको हटाईए वहम को हटाईए क्योंकि वह सबसे नेगिटिव चीज है और फॉलो नहीं करते हैं और उसके बाद हम लोग कहते हैं कि जी बिल्कुल एक चोटा सा तावीज दे दिया जाए यहां हम मिर्चे वार दें या फिर कुछ न कुछ करते हैं और इसी के साथ साथ फिर सदका भी देते रहना चाहिए पर किस वह रदे बला होता है नाजीन बहु करते हैं